जय महाकाली नमः। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों, तो दोस्तों देखिए, आने वाले अगले इन 24 घंटे का समय आपके जीवन में बहुत ही खुशहाल समय रहने वाला है। आपकी तरक्की के नए नए द्वार खुलते हुए आपको नजर आएंगे। लेकिन दोस्तों, आप जीवन में कई बार अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मान लेते हैं, यानी कि दोस्तों आप कुछ ऐसी गलती कर बैठते हैं जिससे कि आपका नुकसान हो जाता है और उसका कारण भी आप स्वयं बनते हैं। तो ऐसा ही कुछ अगले 24 घंटे में आपके साथ होने वाला है। वैसे तो दोस्तों, आपको भाग्य और किस्मत का बहुत ही अच्छा साथ इन 24 घंटे में मिल रहा है। किस्मत भरपूर साथ दे रही है। लेकिन मैं तो आपके कुछ ऐसे गुप्त शत्रु हैं, कुछ ऐसे दुश्मन हैं जो आपको आगे बढ़ते हुए बिल्कुल भी देखना पसंद नहीं करते और वे लोग आपको नीचे गिरने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। ऐसे में मैं बस आपसे यही कहूंगा कि आप इस समय थोड़ा सतर्क रहिए, थोड़ा सावधान रहिए। आज की इस वीडियो में दोस्तों आपको तीन बहुत ही बड़ी सावधानी में बताने वाला हूं जो कि आज तक आपको किसी ने नहीं बताई होगी। और दोस्तों, मैं आपको गारंटी देता हूं कि यदि आपने मेरी इन बातों को मान लिया, अपने जीवन में अपना लिया, तो आपकी तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी, आपको सारी मुसीबत से मुक्ति मिल जाएगी। तुम बस बेटा आज की इस वीडियो में अंत तक मेरे साथ बने रहना, जुड़े रहना, क्योंकि यह वीडियो किसी वरदान से कम नहीं है। देखिए, आपको अच्छे अच्छे बातें बताने वाले तो हजारों लाखों मिल जाएंगे, लेकिन ऐसा कोई नहीं मिलेगा जो आपको आपके जीवन की मुश्किल बातों के बारे में बताएं, जो आपको बताएं कि आपके जीवन में कौन दुश्मन है, आपके काम क्यों बिगड़ रहे हैं, आपके जीवन में मुसीबतें कहां से आ रही हैं। इस प्रकार की बातें आपको कोई नहीं बताया, केवल और केवल हम बताएंगे। इसीलिए यदि आप अंत तक हमारे साथ जुड़े रहेंगे, बने रहेंगे, तो आपको सारी सावधानियां और सारी महत्वपूर्ण बातें भी जानने को मिलेगी। दोस्तों, अगले 24 घंटे का समय आपके लिए इतना शानदार है कि लंगड़ा भी यह सच सुनकर नाचने लगेगा। दोस्तों, आज शाम सात हिल बजे के बाद जो घटना आपके जीवन में घटने वाली है उसे आप जिंदगी भर याद रखोगे। बस दोस्तों, आपको जो मौका मिलने वाला है उसे आप हाथ से जाने मत देना, वरना जिंदगी भर पछताते रह जाओगे। दोस्तों, भाग्य का साथ तो आपको मिल रहा है, परंतु आपको भी कुछ गलती नहीं करना है। जी हां दोस्तों, आप बार बार कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं जिसके कारण आपके घर की बरकत चली जाती है। इसीलिए जो बातें आज हम आपको बताने वाले हैं उसे बहुत ध्यान से सुनना, क्योंकि दोस्तों अब आपके ग्रह गोचर में कुछ ऐसे बदलाव हुए हैं जो आपकी गलतियों पर बहुत ज्यादा भारी पड़ सकते हैं। दोस्तों, आपके आसपास कुछ ऐसे लोग हैं जो आपके सामने तो अच्छे बनने का नाटक करते हैं, ऊपर ऊपर से तो आपकी तारीफ करते हैं, लेकिन उनके मन में आपके खिलाफ बहुत ज्यादा कपट, बहुत ज्यादा दुश्मनी भरी पड़ी है। और ये वही लोग दोस्तों जिनके कारण आपके जीवन में बार बार मुसीबतें आ रही हैं, जिनके कारण आपके जीवन में बार बार तकलीफें आ रही हैं। दोस्तों, आपने अपने जीवन में कभी किसी को धोखा नहीं दिया। जब भी किसी को मदद की आवश्यकता पड़ी तो अपने आगे रहकर के सामने वाले व्यक्ति की मदद करी है। लेकिन कहते हैं ना कि आजकल का यह जमाना, यह दुनिया बहुत ज्यादा मतलबी है। यहाँ केवल लोग अपने मतलब के लिए, अपने फायदे के लिए कार्य करते हैं और अपने काम के लिए सोचते हैं। ऐसे में दोस्तों, आपने तो लोगों की मदद बहुत करी, लेकिन जब आपको मदद की आवश्यकता पड़ी तो आपके दुख, आपकी तकलीफों को समझने वाला कोई नहीं था। और बेटा, हम काफी अच्छी तरीके से जानते हैं कि इस समय भी तुम बहुत ज्यादा मुश्किलों से लड़ रहे हो, तो मैं पैसों की भी बहुत ज्यादा आवश्यकता है, लेकिन कोई तुम्हारी मदद करने के लिए आगे नहीं आता। लेकिन आपको मैं चिंता करने की या घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। शनिदेव की लाठी अब तुम्हारे दुश्मनों पर चलने वाली है। जी हां दोस्तों, जिन लोगों ने तुम्हारे साथ छल कपट किया, जिन लोगों ने तुम्हें धोखा दिया, उन लोगों का अब समय आ चुका है। देखिए दोस्तों, अच्छे कर्म का नतीजा तो मिलकर रहता है, आज मिले या चाहे दस साल बाद मिले, अच्छे कर्म अच्छे ही होते हैं। तो आपको बस यह ध्यान रखना है कि आप अपने जीवन में कभी कुछ ऐसी गलती ना करें जिसके कारण आपको बाद में पछतावा हो जाने अनजाने में। दोस्तों, हमसे कई बार कुछ गलतियां हो जाती हैं जिनका हमें बाद में एहसास होता है। यदि आपके साथ भी कुछ ऐसा हो तो तुरंत अपनी गलतियों के लिए क्षमा मांग लें, क्योंकि दोस्तों, अब जो समय आपके जीवन में आने वाला है इसमें बुरे लोगों की कोई जगह नहीं बचेगी। आखिर ऐसा कौन सा बदलाव आपके जीवन में होगा, यह सारी की सारी महत्वपूर्ण जानकारी आपको आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं। इसीलिए दोस्तों, आप सभी से मैं हाथ जोड़कर निवेदन करूंगा, अनुरोध करूंगा कि आप अंत तक हमारे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा ताकि आपको एक-एक बात सही से समझ आ सके। सर्वप्रथम वीडियो की शुरुआत करने से पहले शनिदेव भगवान के सभी सच्चे भक्त इस वीडियो को लाइक कर दें। और यदि आप भी चाहते हैं कि आपके जीवन से सारे दुख, सारी तकलीफ पर और संकट दूर हो जाए तो कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय शनिदेव तीन बार लिख देना। जी हां दोस्तों, मैं गारंटी देता हूं, यदि अपने सच्चे मन से इस कार्य को किया तो अगले 24 घंटे में आपको शनिदेव की शक्ति देखने को मिलेगी और आप देखेंगे कि आपके जीवन के सारे संकट और सारे दुखों से आपको छुटकारा प्राप्त होगा। उसी के साथ दोस्तों, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। हम आपके लिए ऐसी ज्ञानवर्धक वीडियो रोजाना लाते हैं और कभी भी हम आपसे कोई पैसा नहीं मांगते। हम केवल और केवल आपका प्यार चाहते हैं और चाहते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर हमारे साथ जुड़े रहें, ताकि हम आपको रोजाना ऐसी ही सटीक एवं ज्ञानवर्धक वीडियो प्रदान करते रहें। आइए दोस्तों, बिना देर किए आज के इस महत्वपूर्ण ज्योतिषी कार्यक्रम की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, परिवर्तन संसार का नियम है। कुछ परिवर्तन आपको जिताएंगे तो कुछ परिवर्तन जितने की कल सिखाएंगे। आपको घबराना नहीं है, हिम्मत नहीं आनी है, क्योंकि आने वाले इन 24 घंटा में के साथ अच्छा भी होने वाला है, आपके साथ बड़ा भी होने वाला है। यदि आप लघु उद्योग करते हैं, कोई छोटा मोटा व्यापार चलते हैं, तो आपकी परीक्षा अब समाप्त होने वाली है। जी हां दोस्तों, लंबे समय से पैसों के मामले में आपकी आर्थिक स्थिति बहुत ज्यादा नाजुक हो चुकी थी, परंतु आने वाले इन 24 घंटा में आपको किसी बड़ी कंपनी की ओर से कोई बहुत बड़ा ऑर्डर मिल सकता है। यह खुशखबर आपके लिए इतनी बड़ी होगी कि लंगड़ा भी खड़ा होकर नाचे लगेगा। जी हां दोस्तों, क्योंकि हम जानते हैं, आप जानते हैं, एक लंबे समय से आपके जीवन में बहुत संघर्ष चला ए रहा था, परंतु 24 घंटा में आपके सारे संकट दूर होंगे। माता पिता का आशीर्वाद, माता पिता के साथ आपका चरण बहुत ज्यादा जरूरी इन 24 घंटा में रहने वाला है। कई बार दोस्तों माता पिता में चिल्ला देते हैं, हमें दांत देते हैं, फटकार देते हैं, तो हम उल्टा उन्हें ही जवाब दे देते हैं। परंतु आज की युवा पीढ़ी की यह सबसे बड़ी गलती है। यदि दोस्तों आपके माता पिता आपको दांत रहे हैं, आप कुछ ला रहे हैं, तो आप यूं समझिए कि आपके बुरे कर्म कर रहे हैं, आपके पाप कट रहे हैं। जब भी कोई बड़े आपको चिल्लाए तो उनकी बटन को सही से अपने ऊपर लीजिए, अपने जीवन में बहुत सुधार लाइए, आप जिंदगी में बहुत आगे बढ़ जाओगे। इन अगले 24 घंटा में नौकरी पेश इंसान के जीवन में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। जैसे कि दोस्तों, हमारे जीवन में जब खुशियां आई हैं तो वो लाइन से आई है, एक के बाद एक खुशी, एक के बाद एक बड़ी खुशखबरी आई जाती है। परंतु जब गम आते हैं, जब परेशानी आई है, तो वह भी सीरीज में आई है, एक के बाद एक गम आते रहते हैं। तो मैं जब खुशियां ए रही हैं तो उसका भरपूर आनंद उठाना चाहिए, क्योंकि जब दुख आएंगे तब आप चिंता में रहोगे, तनाव में रहोगे। ऐसे ही नौकरी पेश लोगों के जीवन में यदि कम का बोझ ए रहा है, कोई तकलीफ ए रही है, तो उन्हें घबराना नहीं है, उन्हें दत्त करके उसका सामना करना है। उन चुनौतियां का दत्त करके आपको पूरी तरह से सामना करना है। लेकिन जो इंसान दोस्तों यहां पर इन सभी परिस्थितियों से लाड़ करके बाहर आएगा, बहुत शानदार तरक्की उसका इंतजार कर रही है, बहुत खूबसूरत प्रमोशन उसका इंतजार कर रहा है। पर जरूरतें खुद पर भरोसा रखना कि क्योंकि आपके जीवन में जब खुशियों वाले दिन आएंगे तो उसका आनंद आपको भरपूर उठाना है। अगर महीने की शुरुआत में आपके पास पैसा आता है और महीने के अंत तक आप उसे नहीं चला का रहे, आपकी जब खाली हो रही है, तो वीडियो के अंत में आपको आर्थिक सुधार ने कहा एक बहुत शानदार उपाय देंगे, जिसे देखकर कि आप अपनी किस्मत चमक सकते हैं। तो सबसे पहले सावधानी पर नजर डालते हैं। पहले सावधानी विद्यार्थियों के लिए, वे विद्यार्थी जो काफी समय से कुछ नहीं कर रहे, या फिर अगर उनका मानना है कि जब एग्जाम आएगी तभी मैं पढ़ाई करूंगा, तो यह उनके लिए बहुत खतरनाक साबित हो सकता है। बहुत गहरी राज की बात बता रहे हैं। कई बार होता सोच के विपरीत ए तो कई बार बहुत सारे लोग बिना पढ़े भी पास हो जाते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि आप पढ़ाई ना करें, आपको अपना बेस्ट देना है। आज से ही मेहनत करना शुरू करिए, क्योंकि क्या पता कब क्या हो जाए। यही एग्जाम आपकी किस्मत बादल दे, लेकिन आपका एक अलसी आपके सपनों को तहस नहस कर सकता है। अगले 24 घंटा में किसी प्रकार के पैसों का लेन देन कर रहे हैं तो बहुत सावधान रहे। अगर पैसा लेकर कहानी और जा रहे हैं तो किसी एक जाने को अपने याद रखिए, क्योंकि कुछ लोग आप नजर बनाए रखें कब वो आपको एल ले, कब आपके साथ विश्वासघात कर दें, इसका भरोसा नहीं है। ग्रह गोचर के अनुसार या सावधानी आपको बता रहे हैं, इसका आप पालनपुर करना वहां चला रहे हो तो वहां चलते समय भी आपको सावधान रहना है, क्योंकि अचानक से घर करके चोट लगे के संभावनाएं बन रही हैं और इस वजह से आपकी गाड़ी में भी खर्चा आने वाला है, तो वहां पर आपको सावधान रहना है। इसी के साथ साथ दोस्तों, जिंदगी में परिवर्तनों से ना डरें, परिवर्तन ही परिणाम देंगे। बहुत सारे लोग होते हैं जो सोचते हैं मैं या कम नहीं करूंगा, मैं यह करूंगा तो पैसे ग जाएंगे, मैं यह करूंगा तो मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी, या जिंदगी में कोई नया कम ए जाएगा। तो जब तक आप कुछ करोगे नहीं तब तक परिणाम हाथ नहीं लगेगा, और परिणाम जैसा भी हो सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। तो मैदान में उतरी है तो सही। ये जिंदगी एक खेल संविधान की तरह है, इसमें जो खिलाड़ी बनकर उतरेगा वही जीतेगा, वही हारेगा, लेकिन जो दर्शन बनकर देखा रहेगा वह केवल ताली बजना रहेगा, उसके अलावा उसे और कुछ प्राप्त नहीं होगा। इसी के साथ दोस्तों, अगले 24 घंटा में दाम्पत्य जीवन काफी शानदार बना रहेगा। एक दूसरों की बटन की कद्र होगी, एक दूसरों को समय देना, एक दूसरों के बिना बोले ही एक दूसरों की बटन को समझ लिया जाएगा, तो आपका दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा। अब आपके सारे कम बने वाले हैं। जब आप बहुत ज्यादा व्यस्त हो जाते हैं, आप बहुत ज्यादा बिजी हो जाते हैं आपके कामकाज में, तो आप अपने जीवन साथी को समय नहीं दे पाते। यही बात उन्हें छपटी है। समय के साथ यही बात कांटा बन जाती और फिर कांटे की तरह छपटी है और एक दिन हमारे रिश्तों को तातार कर देती है, क्योंकि हमारे जीवन में हमेशा पैसा पैसा नजर आता है। हमें वो नजर नहीं आते जो हमारे साथ समय बीता रहे हैं, जिन्होंने हमारे लिए अपने सभी केमोन को त्याग दिया। ऐसे लोग नज्म नहीं आते। इसलिए दोस्तों, आपको कम के साथ साथ अपनों को भी समय देना है। अपनों के साथ भी समय बिताइए, इससे आपको बहुत अच्छा लगेगा, आपका दाम्पत्य जीवन खुशहाल बना रहेगा। साथ ही साथ अपने बच्चों के समनाती पर ध्यान दीजिए, क्योंकि इस दौरान कोई गलत र वह भटक सकते हैं। आप अपने कामकाज में व्यस्त हैं, बच्चों पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। हम हमेशा कहते हैं मैं काम में बहुत व्यस्त हूं, तो आप ऐसा ना करें। दोस्तों।
आने वाले 24 घंटा में आपकी वाणी आपकी सफलता के द्वारा खुलेगी और आपकी वाणी ही आपके विनाश का कारण बनेगी। देखिए, गुरुदेव ने बहुत अच्छा उदाहरण दिया है। एक केन में बाल्टी यदि झुककर जाएगी तो भरकर ही बाहर आई है। इसीलिए दोस्तों, यही नियम हमारी जिंदगी पर लागू होता है। हम अगर सामने वाले व्यक्ति से बात कर रहे हैं, विनम्रता से कर रहे हैं, सादगी के साथ कर रहे हैं, तो वह व्यक्ति कहानी ना कहानी हमसे मित्रता करेगा, वो व्यक्ति हमसे जडेजा हमारे साथ व्यापार करेगा, आगे कम बनना पसंद करेगा। लेकिन अगर हम किसी से भी अकड़ कर बात करेंगे, गुस्से में बात करेंगे, तो अपने विनाश का तांडव हम खुद ही मचाएंगे और अपने पर भी आप खुद ही कैट लेंगे। इसीलिए बात बिल्कुल सही है कि दोस्तों, पत्थर को भी आप सोना बना सकते हो। आपके मधुर व्यवहार से अगर कोई घमंडी इंसान है, कोई अकड़ू इंसान है, और अगर आप आगे रहकर उससे बोल लेंगे, आगे रहकर राम राम कर लेंगे, तो उसे भी लगेगा कि यह व्यक्ति कितना सीधा है, डॉ टू अर्थ है। इतनी तरक्की करने के बाद भी इसके पेड़ जमीन पर है। इसीलिए जीवन में विनम्रता बहुत जरूरी है, क्योंकि आपकी वाणी ही आपके कम बनाएगी और आपकी वाणी ही आपके कम बिगड़े की इस बात को गांठ बांध कर रख लीजिए। अपने किसी खास कम में इन 24 घंटा में आपको किसी अनुभवी व्यक्ति की मदद लेनी पड़ेगी, तो जो उसे लाइन का मास्टर है उससे सलाह लेने में कोई हाज नहीं है। परिवार के साथ कहानी बाहर जान की आप योजना बनाएंगे, परंतु फिर आपके मां में ए जाएगा कि अरे इससे तो बहुत खर्चा हो जाएगा, इससे अच्छा मैं बचत कर लेट हूं, पैसा बच्चा लेट हूं, सेविंग्स कर लेट हूं, या कोई और कम कर लेट हूं, तो वह इरादा भी बहुत अच्छा है। किसी तरह की पुरानी बटन में ज्यादा ध्यान देने से आपको बचाना है, क्योंकि अतीत में जो हो गया उसे आप बादल नहीं सकते। अब उसे सोच सोच कर परेशान होने से कुछ होना जाना नहीं नहीं है, तो अतीत में मत उलझिए, वरना भविष्य बिगड़ जाएगा। किसी तरह की पुरानी बटन पर ज्यादा ध्यान नहीं देना है और पैसों का लेन देन करते समय खुद के लिए बहुत सतर्क करना ही, क्योंकि लोग आपको लूटने का प्रयास कर सकते हैं। समय का सदुपयोग करना बहुत शानदार दिन रहेगा। माता पिता का स्वास्थ्य काफी समय से बिगड़ा हुआ था, थोड़ी बहुत परेशानियां नहीं हो रही थी, ऐसे में अब सुधार देखने को मिलेगा। ग्रहण का काफी अच्छा सपोर्ट आपके साथ ही आपको दोस्तों बस एक उपाय करना होगा। बहुत शानदार उपाय है। जल में थोड़ा सा दूध मिलिया, यानी दूध मिश्र जल आपको शिवलिंग पर अर्पित करना होगा। इससे महादेव की कृपा एवं आशीर्वाद आप पर बना रहेगा और आपके जीवन के सारे संकट दूर होंगे। वहीं बैठकर मंत्र का विचार करना बहुत फायदा होगा। आपके कुछ ऐसे करीबी जो सालों बाद आपसे मिलेंगे, जब आप उन्हें देखेंगे, जब आप उनसे बात करेंगे, तो कब दिन बाइक जाएगा पता ही नहीं चलेगा, लेकिन इससे आपको बहुत सुकून मिलेगा। पुराने यादें भी आपकी ताज होगी। कुछ मेहमान भी घर आ सकते हैं, जीन्स घर में उल्लास का माहौल बनेगा, लेकिन पिछले कुछ दोनों से आप उन आवश्यक खर्च बहुत ज्यादा कर रहे हैं।
इस राशि वाले जातकों की आदत होती है कि महंगे महंगे मोबाइल चलाना, महंगी महंगी गाड़ियों में गुमनाम, महंगे महंगे वस्त्र पहने इन बहुत पसंद है। तो यहां पर आपको लगाम लगानी होगी, अन्यथा आपकी जमा पूंजी बहुत जल्द खर्च हो सकती है। परिवार में कुछ कम ऐसा था जो काफी समय से अटका हुआ था। नकारात्मक गो उसे कम को पूरा नहीं होने दे रहे थे। आपने भी चारों तरफ से कोशिश कर ली थी, कम नहीं हो का रहा था। तो आपको करना बस इतना है कि आपको हनुमान जी महाराज को दो लोग और दो इलायची चढ़ती हैं, वहीं पे बैठकर हनुमान चालीसा का पाठ करना है और प्रार्थना करनी है बाबा से। एक जल्द आपका वह कम हो जाए और फिर कुछ ही दोनों में चमत्कार देखिए, आपका वह बिगड़े से बिगड़ा कम बहुत जल्द पूरा हो जाएगा। इन 24 घंटा में सावधानी क्या बरतनी है, कहां कहां खतरा आप पर आने वाले हैं, जरा ध्यान से सुनिए। सेहत कमजोर होने से बीमा पड़ने की नौबत ए शक्ति है, इसीलिए थोड़ा ध्यान रखना होगा। कई बार हमें कम करने का मां तो करता है, लेकिन हमारा स्वास्थ्य नहीं देता, हमें मजबूरन घर पर रहना पड़ता है। लेकिन गलती भी हमारी थी, हमें पता है स्वास्थ्य खराब है, फिर भी हम भाग दौड़ करते हैं, फिर भी हम कम करते हैं। तो कम हर समय पर कम करें, आराम के समय पर आराम करें, इतना ध्यान रखें। प्रेमी जीवन के लिए जैसे समय कमजोर है, यहां पर आप ध्यान रखिए, आपके प्रेमी आपसे समय की डिमांड करेंगे, लेकिन कामकाज की वजह से आप समय नहीं दे पाएंगे। यह बात उन्हें खाल शक्ति है। लेकिन इसी के विपरीत अगर आपका पार्टनर समझदार होगा तो वो समझेंगे कि आप जो भी कर रहे हैं, आप दोनों का फ्यूचर सुरक्षित करने के लिए ही कर रहे हैं। छात्रों के लिए समय शानदार रहने वाला है, करियर में नया बदलाव आने वाला है, जो आपके भविष्य के लिए बहुत फायदेमंद साबित होगा। आपके जीवन में काफी अच्छा प्रमोशन आपका होगा, या यूं कहें कि बहुत अच्छी तरह की आपकी होगी। जितने भी छात्र हैं वो कमजोर विषय पर अपनी पकड़ बना पाएंगे, और जो लोग ऑनलाइन कम करते हैं उनकी पहचान किसी ऐसे व्यक्ति से होगी जिससे काफी मदद मिलेगी, उनका कम आगे बढ़ेगा। आपको किसी बड़ी कंपनी से कम करने का ऑफर मिल सकता है और सामाजिक क्षेत्र में आपके कम की बहुत प्रशंसा होने वाली है। जी हां दोस्तों, हम जानते हैं इस राशि के लोग मेहनत बहुत करते हैं, परिश्रम बहुत करते हैं, परंतु फिर भी इन्हें उतना मान सम्मान नहीं मिल पाता जिसके यह लोग हकदार हैं। परंतु इन 24 घंटा में दोस्तों आपके मान सम्मान में बढ़ोतरी होने वाली है। लोगों को अब आपकी अहमियत जरूर पढ़ने पर समझ जाएगी। दोस्तों, वह कहते हैं ना कि समय आने पर सबको किसी ना किसी की गरज करनी पड़ती है। ऐसे ही लोग अब आपकी गरज करेंगे तो आपको अभिमान नहीं दिखाना है, घमंड नहीं दिखाना है। आपको बिल्कुल सादगी के साथ, बिल्कुल अच्छे से विनम्रतापूर्वक सामने वाले व्यक्ति की मदद करनी है, सहायता करनी है। मित्रों, आपको बता देते हैं कि आपके परिवार में जो मतभेद काफी लंबे समय से पैर फैलाए बैठे थे, वह मतभेद अब खत्म होने वाले हैं और पारिवारिक जीवन पूरी तरह से बदलने वाला है। पिछले समय के अंतराल में आपने जहां पर पैसा निवेश किया था, मित्रों, तो जो पैसा निवेश किया था वह पैसा आपको डबल ट्रिपल होकर प्राप्त होगा। कोई मतलब पूरा हो सकता है, समस्याएं भी खत्म होगी और धार्मिक या आध्यात्मिक कामों में समय बिताने से जो सुकून आपको मिलेगा मित्रों, वह कहीं और नहीं मिलेगा और आपकी पर्सनैलिटी भी बहुत अच्छी होगी। आपको अपनी भावनाओं पर काबू रखना है और विपरीत परिस्थिति का सामना बिल्कुल शांति से करें। मित्रों, गुस्से की वजह से परिस्थितियां पूरी तरह से बिगड़ सकती है और बच्चों की पढ़ाई संबंधित परेशानियां आपको मित्रों सताती रहेगी, क्योंकि आपकी संतान इस वक्त पढ़ाई पर ध्यान नहीं दे पा रही है। साथ ही कारोबार में जिस सुधार की अपेक्षा आप रख रहे थे वही सुधार बहुत जल्द आने वाला है और मित्रों गुस्से की वजह से परिस्थितियां बिगड़ आ सकती है। नया एग्रीमेंट हो सकता है। अपने काम करने के तरीकों को बेहतर बनाएंगे तो बेहतर सुविधा और बेहतर वापस से आप रिटर्न पाएंगे। मित्रों, युवा लोगों को करियर से जुड़ी कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है और परिवार में आपसी संबंध बनाए रखना बहुत जरूरी है। अपने व्यवहार को संयमित रखें तथा पूरी तरह से सकारात्मक रखें। मित्रों, सेहत ठीक रहेगी। योगा और कसरत खास तौर से करें और बिना किसी बात के आपको विवाद में नहीं पड़ना है। किसी एक बात पर पूरी तरह से फोकस न होने से समता के अनुसार काम करना संभव नहीं है। मित्रों, अपने विचारों पर ध्यान देने की कोशिश करें। आपकी बेचैनी बढ़ सकती है और अन्य लोग आपके लिए क्या विचार रखते हैं इस बारे में न सोचें, क्योंकि कुछ तो लोग कहेंगे और लोगों का काम है सोचना। मित्रों, बता देते हैं कि काम से संबंधित गंभीरता और डेडिकेशन किस प्रकार से बढ़ाया जा सकता है, इस बात पर ध्यान देना होगा और करियर में किसी भी प्रकार का बदलाव करने से पहले अपने कार्य क्षमता और टारगेट पर ध्यान देना होगा। खुद की बातों में अधिक उलझे रहने की वजह से रिलेशनशिप से दूर रहना पसंद करेंगे। साथ ही मित्रों, इस वक्त परिस्थितियां बड़ी ही खास हैं। आपकी कोई खास जिम्मेदारी पूरी हो सकती है और किसी भी पॉलिसी में निवेश करना फायदेमंद रहेगा। परिवार के किसी सदस्य की शादी संबंधित बातचीत और तैयारियां होंगी। कई तरह की योजनाएं भी बनेगी और जिम्मेदारियों का बोझ आपके ऊपर इस वक्त मित्रों बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। आप अपनी जिम्मेदारियों को निभाने में पूरी तरह से सफल होंगे और अपना हौसला बनाकर रखना जरूरी होगा। अपनी जो भी कोशिशें हैं उन कोशिशों में कमी बिल्कुल ना आने दें और सूझबूझ से किसी परेशानी को आप सुलझा लेंगे। कारोबार में एक्स्ट्रा काम रहेगा, लेकिन मेहनत के अच्छे नतीजे भी मिलेंगे और कोई सूचना भी आपको मिल सकती है। मित्रों, मल्टीनेशनल कंपनी में काम करने वालों को अच्छा खासा प्रमोशन मिल सकता है और कोई त्योहार भी हो सकता है। मित्रों, मित्रों, इस समय के अंतराल में आपको ध्यान रखना है कि अगर आप थकान और तनाव से हमेशा के लिए छुटकारा पाना चाहते हैं तो आपको अपने जीवन शैली में कुछ बदलाव जल्द से जल्द करने की जरूरत है। मित्रों, क्योंकि जब बदलाव आएंगे तो जिंदगी में सकारात्मकता भी आएगी और थकान और तनाव हमेशा के लिए दूर भी होंगे। इस वक्त आप जो पैसा पानी की तरह बहा रहे हैं मित्रों, आगे चलकर ये पैसे बहुत दुख देने वाले हैं। पैसों की बचत करना मित्रों आपके काम आ सकता है, लेकिन इससे बिछड़ने पर भी दुख होगा। यदि आप अच्छा समय बिताना चाहते हैं तो आपको अपने सबसे अच्छे दोस्तों को अपनी पार्टी में आमंत्रित करना चाहिए और वहां कई ऐसे लोग होंगे जो आपको और अधिक उत्साहित महसूस करेंगे। मित्रों, जिंदगी में कभी-कभी हमारे जीवन का अहम रोल हमारी संगत पर भी होता है, जैसी संगत वैसी रंगत। यदि आप सफल लोगों के साथ रहेंगे तो जिंदगी में बहुत आगे जाएंगे और यदि सफल लोगों के साथ रहेंगे तो दिक्कत ही दिक्कतें होंगी। मित्र बता देते हैं कि अगर आप अपनी लव लाइफ को मजबूत रखना चाहते हैं तो आपको किसी और के कहने पर अपने प्रेमी के बारे में कोई राय नहीं बनानी चाहिए। मित्रों बता देते हैं कि आपके जीवन में तीसरे लोगों का हस्तक्षेप बहुत ज्यादा हो रहा है। इस वक्त तो सुननी सबकी है, लेकिन करनी मन की है। आपके रिश्ते को लेकर कुछ लोग आपको भड़काने की कोशिश कर सकते हैं और मित्रों बता देते हैं कि अगर आप अपने लव लाइफ को मजबूत रखेंगे तो जीवन बहुत बेहतरीन बनेगा। मित्रों, आपको ध्यान रखना है, सबके साथ संबंध मधुर बनाकर रखने की कोशिश करनी है। दुर्भाग्य से आपका बाहर जाने का समय खराब हो सकता है क्योंकि आप किसी काम में अटके हुए हैं। हालांकि आपके जीवन साथी के साथ आपके संबंध आपके परिवार द्वारा भी नकारात्मक रूप से प्रभावित हो सकते हैं। आप अपने छोटे भाई के साथ कहीं घूमने जा सकते हैं जिससे आपके रिश्तों में मजबूती आएगी। मित्रों, काफी लंबे समय से भाई के बीच से आपकी अच्छी पार्टनरशिप नहीं बन रही थी। आपके बीच में थोड़े से मनमुटाव थे। हालांकि संबंध सुधारने की कोशिश आप ही के द्वारा की जाएगी। तो अगर झुकने से रिश्ते बेहतर बन रहे हैं मित्रों, तो इस वक्त झुकना आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा। वहीं मित्रों, आप ऊर्जावान और पूरी तरह से प्रसन्न महसूस करेंगे। जिंदगी में जो सुख आपको चाहिए थे वही सुख इस वक्त मिल रहे हैं। हालांकि आपको काम का बोझ निराशाजनक लगने की संभावना है, लेकिन आप देखेंगे कि धीरे-धीरे आपके काम मित्रों सफलता की ओर बढ़ेंगे और सारे काम संपन्न होने लगेंगे। कोई नया आर्थिक करार अंतिम रूप लेगा और धन का आगमन होगा। मित्रों, इस वक्त जिंदगी में आप जो जो सपने देख रहे थे वह सपने पूरे होंगे और बता देते हैं कि कोई करीबी कुछ अजीब मूड में रहेगा और उसे समझ पाना मुश्किल होगा। मित्र, आपके प्रिय का मूड कुछ ठीक नहीं है।